हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? उम्मीद करते हो अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, आज दो तीन दिन हो गए मैं वीडियो नहीं डाल रहा क्योंकि मैं थोड़ा बिजी था फ्रेंड, और आज मुझे टाइम मिला है। और मेरा ये जो इंडिका है फ्रेंड, इस इंडिका में एक प्रॉब्लम था जो मैंने आपको बताया था पहले कि अल्टरनेटर से करंट आउटपुट नहीं हो रहा है, ठीक है। और अभी इसका जो प्रॉब्लम है फ्रेंड, वो पूरा मतलब सॉल्व हो गया है, मैंने खुद इसको रिपेयर किया है, ठीक है। इसमें प्रॉब्लम क्या था फ्रेंड, मैं आपको दिखा रहा हूँ। यह देखिए फ्रेंड, ये वाला जो आप वायर देख रहे हैं, मैंने इसको एक्स्ट्रा कनेक्ट किया है, ये कॉपर वायर है। यह देखिए बैटरी के साथ कनेक्ट करके, और अल्टरनेटर की जो पॉजिटिव वायर है फ्रेंड, वह मैंने लगा दिया है, क्योंकि अल्टरनेटर से जो वायर आई है फ्रेंड, जो रेड वायर, हो सकता है अंदर से वायर जल गया है, उसी के कारण फ्रेंड कारण अल्टरनेटर से आउटपुट नहीं होता, और उसके साथ बैटरी भी चार्ज नहीं होता फ्रेंड, ठीक है। और आज मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड, अगर आपकी गाड़ी में भी अगर ऐसा ही प्रॉब्लम है कि आपकी गाड़ी में बैटरी चार्ज नहीं हो रहे, तो आप लोग इसको कैसे चेक करेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ अभी। इसको आपको फ्रेंड ऐसे चेक करना है, गाड़ी को स्टार्ट करके, गाड़ी को स्टार्ट करके फ्रेंड आपको ये वाला जो आप टर्मिनल देख रहे हैं ब्लैक, ठीक है, टर्मिनल को फ्रेंड आपको रिमूव करना है गाड़ी स्टार्टिंग करके, ठीक है। टर्मिनल को रिमूव करने के बाद भी अगर आपकी गाड़ी स्टार्ट बंद नहीं हो रहा है तो इसका मतलब आपकी गाड़ी में अल्टरनेटर सही है, ठीक है। और अगर फ्रेंड ये टर्मिनल रिमूव करने के बाद आपकी गाड़ी तुरंत स्टार्ट बंद हो जाती है तो इसका मतलब आपकी गाड़ी में अल्टरनेटर ख़राब है, ठीक है। आपकी गाड़ी का जो अल्टरनेटर है वो करंट आउटपुट नहीं कर रहे, इसीलिए फ्रेंड आपकी गाड़ी में स्टार्ट बंद हो जाएगी। और यह एक चीज़ आप देखिए फ्रेंड, यह देखिए मैंने एसी की जो लाइन है उसको गाड़ी से मैंने हटा दिया है, और इसका जो कंप्रेसर था फ्रेंड नीचे, मैंने उसको भी रिमूव कर दिया, क्योंकि कंप्रेसर का मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ फ्रेंड कैसे मैंने इसको अल्टरनेटर के साथ कनेक्ट किया है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। फ्रेंड देख सकते हैं मैंने अल्टरनेटर को फिट कर दिया गाड़ी में, यह देखिए। और इसका जो प्रॉब्लम है फ्रेंड, यह देखिए, यह जो पॉजिटिव बोल्ट है, यह देखिए जहाँ से पॉजिटिव करंट आउटपुट होती है वह प्रॉब्लम है। इसका जो वायर है, वायर अंदर से जल गया होगा, तो इसी के कारण गाड़ी से करंट आउटपुट नहीं होता और बैटरी भी चार्ज नहीं होता। तो मैंने क्या किया, यह देखिए मेरे पास एक कॉपर वायर है, इसको मैं ये वाला जो आप बोल्ट देख रहे हैं, जो पॉजिटिव बोल्ट है अल्टरनेटर की, उसमें एक कनेक्ट करूँगा और दूसरा जो हमारा साइड है उसको मैं बैटरी के जो पॉजिटिव टर्मिनल है वह लगा दूंगा। तो मेरी गाड़ी में जो बैटरी की प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ इस वायर को गाड़ी में कनेक्ट करके। तो यह देखिए फ्रेंड, इसको मैंने कट कर दिया और इसको बस अभी अल्टरनेटर की जो पॉजिटिव बोल्ट है वह लगा देना है। इसके लिए फ्रेंड आपको नीचे जाना है, मैं नीचे से कर रहा हूँ ये काम। इसमें जो बोल्ट देख रहे हैं फ्रेंड, ये तेरह नंबर वाला बोल्ट है।
तो देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने पॉजिटिव एक वायर यहाँ लगा दिया है और अभी यह देखिए, अभी ये वाला जो वायर है फ्रेंड, इसको पॉजिटिव में लगाना है, इसको यहाँ लगाना है। तो यह देखिए फ्रेंड, मैंने जो एक्स्ट्रा वायर है फ्रेंड, इसको मैंने लगा दिया है, यह देखिए, ठीक है। और अभी गाड़ी में जो अल्टरनेटर के कारण है वो आउटपुट होगी। तो देख सकते हैं मैंने गाड़ी में जो कनेक्शन है वो पूरा कर दिया है और दोनों टायर भी मैंने लगा दिया है, यह देखिए। अभी गाड़ी को स्टार्ट करना है और चेक करना है कि बैटरी चार्ज हो रही है या नहीं, ठीक है। तो चलिए अभी गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं। गाड़ी स्टार्ट करने के बाद फ्रेंड आपको जो है नेगेटिव टर्मिनल है उसको रिमूव करना है। अगर आपकी गाड़ी बंद हो जाए तो इसका मतलब alternator ख़राब है, ठीक है, और इसका मतलब गाड़ी में करंट नहीं मिल रहा है। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा। ठीक है, तो, तो देख लिया फ्रेंड आपने कि टर्मिनल को रिमूव करने के बाद भी गाड़ी चल रहा था, तो इसका मतलब alternator ठीक है। और ये जो आवाज़ कर रहे हैं फ्रेंड, ये जो बेल्ट है वो लूज़ है, इसलिए आवाज़ कर रहे हैं। तो देख सकते हैं अभी आवाज़ नहीं कर रहे।